Chirag paswan जी तो हमारे चाचा को सरकार बनने से पहले जेल भिजवाना चाहते थे।
Chirag paswan तो चाचा जी को जेल भेजना चाहते थे। सरकार बनने से पहले chirag paswan चाहते थे कि हमारे मुख्यमंत्री nitish kumar जेल चले जाएं। ये आरोप लगाया है tejashwi yadav ने। Tejashwi yadav से जब सवाल किया गया कि chirag paswan कह रहे हैं भाजपा 300 पार कर चुकी है, जबकि पहले भाजपा कहती थी कि 400 पार होगा, इसका जवाब tejashwi yadav ने क्या कुछ दिया है, पहले आप सुनिए।
पहले बीजेपी के नेता 400 की बात पार करते बोलते थे, अब chirag paswan कह रहे 300 की पार, और कह रहे हैं आप डर गए हैं इसलिए नीतीश जी का नाम ले रहे हैं।
Chirag paswan जी तो हमारे चाचा को सरकार बनने से पहले जेल भिजवाना चाहते थे। और क्या क्या नहीं कह रहे थे, छोड़िए उनके बारे में।
अच्छा, nitish kumar, nitish kumar के अलावा
एक सवाल तेजस्वी जी, ये जो तेजस्वी जी जो रोड शो हुआ उसको वर्ल्ड रिकॉर्ड बीजेपी बता रही है और प्रधानमंत्री ने कहा है कि
World record super flop, super flop हो गया ना लोग।
तो भाजपा 400 पार का नारा लगा रही थी और उसके बाद आज chirag paswan ने ये दावा कर दिया कि अभी तक 4 फेज में मतदान हुए हैं। ऐसे में इन 4 फेज के मतदान के बाद ही हम लोग 300 पार कर चुके हैं। ऐसे में 400 पार का नारा जो एनडीए का है ये अब जल्द ही सफल होने वाला है। मतलब साफ है कि एनडीए जो 400 पार का नारा लगा रही थी वो अब सच साबित होने जा रहा है, क्योंकि अभी तक 4 फेज में चुनाव हुए हैं। 4 चरण के मतदान के बाद के जो नतीजे हैं उन पर chirag paswan का ये दावा है कि अभी ही 300 पार हो चुका है। और जब ये सवाल tejashwi yadav से किया गया तो tejashwi yadav ने chirag paswan को लेकर बड़ा बयान दे दिया है। नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav कहते हैं कि chirag paswan तो हमारे चाचा जी को भी जेल भेजना चाहते थे। आपको बता दें कि जब एनडीए के साथ nitish kumar नहीं थे, जब nitish kumar राजद के साथ मिलकर महागठबंधन की सरकार बिहार में चला रहे थे, उस दौरान nitish kumar और chirag paswan के बीच के जो संबंध थे वो ठीक नहीं थे। उनके बीच जो अनबन थी वो जारी थी और उसी बात को लेकर अब आज tejashwi yadav ने ये बयान दिया है कि जब महागठबंधन की सरकार थी उस वक्त chirag paswan चाहते थे कि हमारे चाचा जी जेल चले जाएं। आपको बता दें कि चुनावी माहौल है, ऐसे में 7 फेज में चुनाव होने हैं, 4 फेज की समाप्ति हो चुकी है, 3 चरण और बाकी हैं। ऐसे में लगातार ये आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है और इसी बीच अब tejashwi yadav जो कि व्हील चेयर पर बैठकर एयरपोर्ट से बाहर निकल रहे थे और उस दौरान जब पत्रकारों ने उनसे बातचीत की और chirag paswan के दावे को लेकर सवाल दागा तो उसके जवाब में नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने chirag paswan पर आरोप लगा दिया और कह दिया कि chirag paswan तो सीएम नीतीश को भी जेल भेजना चाहते थे। अब तो वो सरकार में हैं, साथ में हैं, एनडीए में, वो अलग बात है, लेकिन पहले वो चाहते थे कि मुख्यमंत्री nitish kumar जेल चली जाए। ये सारी बातें Tejashwi Yadav ने कही है। बाकी और भी कोई खबर सामने आती है तो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। देखते रहिए First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.